मुझाजन के और किसके साजन बनने वाले हैं पहले तुम्हें बता दूम मेरी और साथ सभी को प्राम का नाम मेरा जानते हैं आप लोग जो नहीं जानते हैं उनको फिर से बताओ तो मेरा नाम है मनोज अरपांडे इनका नाम है कलपना शा बाजू में मनीश है बहुत प्यारा बच्चा है पहली पार इंट्रुड्यूस हो रहे हैं जैसे आप लोगों ने मुझे लाहरिया लूट तो वहां के इंड़ूटरी बहुत बढ़ी है वहां का कलेक्शन थीन हजार करोड पारिप वोच्प्र इंड़स्ट्री का कलेक्शन है एक करोड लोग जूट बोल कर प्रूदूइसर को ले आते हैं ठीक है कि इतना हो जाएगा उतना हो जाएगा सच क्यों नहीं बताते हैं ठेंगे सेस थोड़ा होता है करेला होता है किसी का नुकसान नहीं करता है ततiltah प्रोडुसर से सच बोला कीजिए प्रोडुसर तम रहेंगे लेकिन रेगुलर प्रोडुसर तो भी आया थो ठोग इससे बठार चाण एक परफार्मेंस एक बढ़िया फिल्म दे फिर से एक बढ़ और आए वह निए बधा दूँ अब को और हमेशा से के सपना रहा था सपना इधा की हम साथ काम करें और फिलाल फिल्म का। टाइटल है सपने साजन के, मेरे खाल से सपने पूरे हो अगा है, मणीश की बात करें, मरें मेरे और लएपो तरहेगा अछा है, मनीश नहीं कि मैं हिरो बनूंगा और भी एपनके我就 हो सब प्रहाइटेब्स हम से के इता Chapter है उसके पास ही एफिरे कि आलाएं साजन विजह के लिए सब के सब्सक्राइब कर वहां कि रुजचन अब लड़की का सपना है नहीं पर उट यह अध। कि उसका फेडिट सज्डा उसको इसका अभी तक मेरा सवना फूरा हुआ नहीं है लेकिन वो शायद कहीं हो जए। आपके सपने के सजन कहा है अभी तक मिला नहीं है, दिर्टर डिसाइड करेंगे, विल में तो डिर्टर डिसाइड करेंगे, डैपिनेटल लिए। किरदार के बात किजाए करपनाची क्या कहना चाहे है किरदार, डेखे टाइटल से पता चलता है कि पो पॉजिछिछनी है grind guess साजन की sagnön film पोफिल्म के हिजाψे और बह़त पॉजिछिछिछ ऑःड्यों की पॉजिटिफ किरदार है देखे हे डिशाब हआई बिल्कुल, उमीर है कि इस बार भी कुछ अच्छी चाफ छोड़ी जाए, और ओडियन्स को एक अच्छा भरपूर एंटेटेन्मेंट दिया जाए इस बात करें फिल्म के डिरेक्टर पोडूर की तो किया करना चाही है यह डिरेक्टर नहीं रहेगा तो हम नहीं रहेगा तो इस बहुत बैटर है तो मेरे गर का नाम हैं सही है, तो मेरे लिए खोशी है कि सब जाती विरादरवाल है, सब एक सब बिढ़ गए है, आपके MRP का यम का यहां पर साथ है, जिसने एक छोड़ी से मुहीम निकाली थी, गद्वेगानों को लेकर दो-चार लेटर यहां वहां फेके थे, वो लेटर क पत्रकार का मतलब होता है, समाज का आकार, तो समाज का आकार गलत मत दिखाईए, बहुत लोग अपने लाइक से बढ़ाने के लिए ना, न्यूस बढ़ी जूटी-जूटी यहां वहां करते हैं, मैं उनकी बहुत जल्दी क्लास लेने वाला हूँ, मैं इसे बहुत डर के र पत्रकार कहीं ना कहीं, गरिमा है, अपनी गरिमा खतम मत करिये, पत्रकार को पढ़ने, ऐसा कुछ लिखिये ना, कि आपको पढ़ने के लिए मैं भी वेट करूँ कि मैं उस साइड को जरूर परूँ, जबरदस्ती लाइक मत बढ़वाई है कि आज उसने उसकी बीवी को भ मत ममले इस श्मय करें अगरे, क्योंकि जहां दिन है वहां रात, जहां अच्छा ही हे वहां पुराई है, जहां मर्द है वहीं घृत है, अनगे आपकी किदार के बात करें, तो ही रोस है, हार फिल्म ने देखते हैं, कई न कई अपने परिवार की रक्षा करता है, हीरो, कहा कि मेरा करदार कितना पावरफुल है इसमें थोड़ा action मैं action ही रहूंग तो बिना action कि तो कोई film मुझे लेकर बनाता ही नहीं मैं तो वेट करता हूँ किसी film में तो मत लड़ा हो पर हार फिल्म में बोलते है मनोज भाई आपके action ऐसा है तो फिल्म के डारेक्टर प्रोडूसर को कितना support करने वाले हैं पूरा रहे मैं support नहीं करूंगों तो कौन करेंगा विचारे मुझे पर ही वरोसा करते है और यह बहुत बड़ी बात हुथी कि कोई आप पर भरोसा करता है तो समल लिजिए कि आप इसका blood बनते हैं तो किसी का भरोसा मत तोड़ी है कभी किसी को आस पर मत जा रहे हैं कितना excited है और कितना सीखने वाले हिंसे जैसे कि भाईया ने बताया सपने साजन के तो सचे मेरा भी सपना पूरा हो रहा है एक्शली यह मेरी second मेरे जीवन साथी तो उसमें भी लीड किया था यह क्या पता क्या अच्छा लगा फिर से मौका मिला बहुत खुशनाशी हूं हूं है कि उनके साथ दूसरी फिल्म करना और उससे बड़ा खुशकर भाईया भी एक भाईया तब होते हैं ना जब छोटा भाईया हो बड़ा होता है जब छोटा हो परना अकेले तो आप बड़े भी नहीं हो सकते अगले छोटे बीनियों सकते यह बात सही है लेकिन जिसे सहारा में शहारा पूरा है मैं पूरा सब्सक्राइब हो मैं अपने लिए बहूत सभा कि सुमस्ता हूं कि मुझे के साथ काम करने का मौका मेरे क जब तक आप किसी गली पर जाएंगे नहीं आपको वहां के खट्डे का पता कैसे चलेगा तो जैसे से में गुजरता गया ना मैं निखरता गया और वैसे से में बुढ़ा भी होता जा रहे हूं एक टाइम ऐसा है गाना कि मैं बाप करूल करूंगा तो रजनी कान की तरह बुढ़ापे में बी सुपर स्टार बनकर 0.2 बनाओंगा फुली अप्लोड़ेट 0.2 फुली तो अच्छा हो तो सब कुछ अच्छा लगता है तो यहां कि जितने कुक्स है ना वो जिस दिन अपने कहते ना अकड़ पर आ गया ना कि सिनेमा बनाओंगा तो सलाल बाहु बली बनाओंगा वुजिन पोई रोकी नहीं सकता तो हम सबको सबसे से पहले विश करनी हमारे ताकि वो फिल्मों को बड़े लेबल पर प्रमोड कर सके यह ना हो यहां से इंटरव्यू हुआ यूट्यूब पे लोड़ वा जाय शिराम चलते है आपका हो गया हमारी फिल्म के डिरेक्टर है मनुज भासकर जी सर पैनिंग कर लिए देखन में छोटन लगे घाओ करें गमगी है तो आप सब मेरी तरफ से और अपनी तरफ से भीन है विशेश दीजिए कि यह बहुत अची फिल्म मनाएं और बैक टू बैक एक दिन राजा मॉली बन जाएं थीके बगल में हमारे चाधरी जी है जो फिल्म के परद्फर है कन्षौ नामी चाधरी है अब डेख रहे हैं क्यामरा अब चाधरी जी पर ही रखी आप रीच तो बिल्कुल सूट करते हैं चौधरी कुछ कर पाता है वाकि हम तो इनके तहीं नहीं अंदर हैं हीरो क्या है जब तक डिरेक्टर प्रोडूसर रूपी अंक नहीं मिलते ना उससा कुछ होता ही निया तो विश्क करिये हमको ऐसा यह अंक मिलते रहे और दिन बदेन हमारे अं पंडेक्र मॉवें लाइख के यह और सब्स्थ्री फिल्म बना है कि आपकी लाफ श्टोरी तो नहीं है ? कोई अपना लावि स्टोरी है तो सारे लोगों कर रहे हो कि तभी ऐसा नहों कि कोई ऐक हासा हो जो सोचा हो ला उसको सिनेमा का रूप देते हैं एक आपना इसा नहीं है कि वह बेखा असारी चीजों को हर प्रोजेक्ट देखे काफी फिल्में देखी तो इस प्रोजेक्ट न तो रहा ही होगा इनकी जीवन की कहानी रही होगी जो इस कानी से मैच कर गई होगी तो बहुत पहले मुझे जगत में आने का सपना था और चुट चुका था और मैं प्रणाओ ब्रणाओ जीशcco जीए अड्य में अपने इस स्टोरी को मुझे बटाया और इस स्टोरी मुझे अच्छी लगी क्या है और एक साभाजी कहानी है इंटर्टैन्मेंट भी है और मनु रंजन भी खाज सवी है सिछा प्रदी भी है तो मैंनोच जी में चाहिक प्रोडूर्यर प्रडूशर प्रकास जी प्रकास यादो जी शाथ में सायूकिया हूं और इसमें ने भी का साथियों ने भी इसका नी को जैसे मैं बताया तो लगा ते बहुत अच्छा है और अप सर आगे बढ़िये हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं इसमें पूरा हुआ है क्योंकि दूसरी फिल्म है और नेश्ट में आगे और मुवी हम करेंगे और बनाएंगे जोद्री जी की और मनोच जी की जोड़ी ऐसे ही बनी रहे क्योंकि डिरेक्टर प्रोडुसर का जब तक ताना बाना एक दम बराबर रहता है सेनेमा बनता रहता है हमें एक होगा कि इन दोने की जोड़ी ऐसी बनी रहे कोई बीच में नाए कोई नजर ना लगे दिल से बशे से राम जी आप लोगों की जोड़ी ऐसी बनाए रखें फिल्म की शूटिंग में इलहाबाद मुंबई और नेपाल करने वाला हूं संतों की नगरी भक्तों का शहर द अब तो प्रयाग ही अब तो प्रयाग ही है अब तो प्रयाग ही है और प्रयाग में करेंगे महत्मा बुद्द की नगरी को शांबी में भी हम इस फिल्म के सूटिंग करने के लिए जाएंगे बाकि डाइक्टर साब बताएंगे कहां कहां करना लेकिन हम ने जो सुचा है कि 커शाम भी जहां महत्माबुद्ध की नगरी है और प्रियाग राज जहां महत्मा और गंगा जमना होotom हो है वहां हम स्विटींग करेंगे जहां पर संगव हैं वहां इस फिल्म की सुटींग होग डिरेक्टर साब को दिखा चुके हैं लोकेशन और इन्हें लगा अच्छा है कि बहुत बड़ी आ है तो वहां पर भी हम गाने वाने फिल्माएंगे लेकर जा रहे हैं वहां हमारे जगत के सबसे बड़े स्थार अमिद जी वहीं से हैं तो इसी बाने हमका गाउं देखने का म पर जोश है जी पताइए फिल्म आज महुड़ी वहीं सपने साजन के तो टाइटा से लग रहा है कि जैसे मनोज सर ने बोला कि सपने साजन के मतलब हर किसी का एक सपना होता है रियल में सो मेरे वी सपने है विश करियो सपने पूरे हो जाए आपके सपने के साजन का नहीं में इस ऑफन विशिए को बड़ने क्या बता देने आपक मैं यह गलत कर रही है बिकोज हर इंसान की पास सेम दिल है सेम गुर्दा सब घियर सबकुच है तो जिसे हमार इंसान का कुछ नब को सपना होता है इंक अभी होगा फर्क्ट होते कोई मुफट होता है बतादेता है लाइक मैं बता देता हूं अजब बहुत अच्छा एक माधूरी जी एक असी है जो सब के लिए आधर्श है एक हरोइन के लिए माधूरी जी आधर्श है और मेरे रहे लिए मैं वहाँ करें तो इसमें एक कालेज कहिए मैं पुरी के एसे दो इसंटली नहीं नहीं दिखेंगी हाğ्-डैध यहाज्टत इसाब लोग शच्क बाद पूछता हूं चाहिए हीरो की बैनों पर उसको आप वह नि आपके इस फिल्म आपके साजयन कौन बनने वाले इस फिल्म उनका मी नाम मनोजी है आइ तिंक नहीं पता मुझे पक्का नहीं पता है कर दियरेक्टर सर को पता होगा मनिश नाम है उनके साथ काम किया मेरी दूसरी फिल्म उनके साथ काम करें बहुत अच्छा लगता है और उनकी फिल्म इचे बहुत साफसुत्री होती है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है उनका सपोर्ट करिए क्योंकि हर नया इंसान एक नएक दिन पुराना होता है और हर पुराना स्टार पहले नया ही था किसी के बारे में अपनी राय कायम मत करिए यह कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि एक लाइन है कि किसे के बारे में अपनी राय कायम ना करो उसका वक्त बदलेगा सबकी राय बदल जाएगी तो ऐसा ना हो कि आज जिसे जिसको चिड़ाते हैं लोग इनके मैं बहुत रस्पेक्ट करता हूं मोदी जी एक चाय वाला पीम बन गया तो ऐसा ना हो कि हमारी प्रिया जी माधुरी बन जाए राज जो लोग गॉसिप्स कहते हैं वो उनकी बोलती बंद हो जाए एक कहावत है पर्सा पर्सुवा पर्सराम जिब तक कुछ नहीं के बले कोले पर्सवा है ठीक है और जैसी अधिका था बुड़ापे में पूरा हुआ पर आज बहुत बड़े मेकर है ठीक है तो आज मनुझ जी नहीं भी इस अपना देखा एक चुरूआ भले ही छोटी है चुला भले छोटा है पर क्या पता पक्वान बहुत अच्छा हो तो विश करिए सबके लिए विश करिए त और अच्छा है कि सबका घर बार चले और अच्छी फिल्में बने सभेता के अंदर माँ भाई सब एक साथ बैट कर देख सकें और हर तरह के लोग होते हैं तो फिल्मों में हर तरह का मसारा डारा जाता है कि सबका मन और अजयन हो और किसी को बुरा भी नहीं लगना चाहिए कुछ लोग लव्सुनने जाते हैं कुछ नोग धार्मी चीज़ें देखना चाहते हैं तो सबका सम्मान हो सबका आदर प्यार हो मसावर क्या इस प्लिम में आप जैसे गीतकार हो किसी करण हो तो जा मिधा किस दरह से जोंगे बहुत अच्छा इदम साफ शुत्रे गाने रह तो गाना बनने के बाद ही तय होगा अभी गाने लिखे जा रहे हैं कुछी गाने बने है तो ऐसे ही आप क्या गहना चाहिए इसके लिए इसके लिए बहुत धन्य बाद देना चाहता हूं क्विश भी आपन काम झाल मॉनी यह करें लेते हैं के लाइट कमता बिशेुरा करते हैं कभी-कभी गाना भीजा लेते हैं संवाइंगे आप से सब्सक्राइब टन को ऌसा मेरे गुरु है डबलू राजा भी बहुत रॉमांटिक बच्चा है और बहुत प्यारा गायक और बिहार की धर्तिसे हैं और आने वाले टाइम में मातरा निकरे कि यह नाम करें अपने मावबाप का गाउपूर का बढ़ियां से गाना गायें और इस फिल्म में जो है बहुत अच्छा है इनक सबसे पहले तो मैं सबसे भुषपुरिया समाज को पढ़ाम करता हूं और यह सपने साजन के इस फिल्म के डार्यक्टर मोनोज भासकर जी और पोडूसर आर्यान चाधरी जी इस फिल्म में मेरा दो सौंग है भी फिलाल में मगा डिसाइड नहीं हुआ है क्या गाने वाले हो एक्टिंग करने वाला हूं तो कुछ गाना गागे सुना हो गया आपका हाँ गागे सुना सकता हूं अभी फिलाल में मेरा भी रिलीज हुआ दंगल से यह भी साथ में गाय हैं कि आबनादानी तो है मन बहलाईव लेचल के जुहुचाव पाठी घुमाईव आबनादानी तो है मन बहलाईव लेचल के जुहुचाव पाठी घुमाईव वठवासी वठवासाटाईव मुंबई के बाड़ा पाव किलाईव हेरानी तो के कुलफी चुसाईव करता हूं कि इतने किसको कि अपने प्रिंकाओं को कुलफी और वड़ा पाओ कर लेते हैं पूरा दिन तो उसी पर अभी लिखे थेरा में सराजी कभी जी मेरे मनागेस भी गाहे हैं हम भी गाहे हैं उस गाने में इस फिल्म में कामेडिया नूँ दो सौंग भी है मेरा इसमें आप सभी मेडिया भाही को प्रडाम करता हूं और इस तीम के जितने भी मेंबर हैं सभी लों को बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं कि जो आज इस अपने साजन मुवी का मुहरत हुआ है बहुत अच्छी मुवी और इसमें लगबग मार्केट के अच्छे-चे लोग कलाकार जो काम कर रहे हैं और काफी अच्छी मुवी मतलब यह कि आप से देखा जाए तो नए अंदाज में नहीं साबसे मुवी मार्केट में आने वाली है और इसके डारेक्टर हमारे मनोज भी है लगबग मैं इसी स्टूडियो का बहुत अच्छा इसमें सपोर्ट है और मैं यहीं चाहूंगा कि यह मुवी आगे चलके एक अच्छे लेवल पर पहुंचे और पब्लीक का पूरा प्यार मिले सभी का और बस एही कहना चाहूंगा मैं कोई गाना गागी सुनान चाहीं है यास जरूर सिंगर हूं जरूर मेरा नाम सूरज कुमार है मैं यहां पर एडिटिंग करता हूं जी मेरे अज फिल्म को महुरत है सबने साजन के क्या चाहिए फिल्म बहुत अच्छी है यहां पर इस्क्रिप्त तयार हुआ है मारे मनेज भाई यह उन्हें अपने हाथों से बैठा के लिखवाया है यह फिल है वह अच्छा हमका फिल्म भी देखा हूं बहुत अच्छी फिल्म आते हैं उनकी मेरा नाम बबलू राजफर है एज़े केमरा मैं एक फिल्म बहुत अच्छी है इसके भी समय हम लोग बहुत बाटके डिसकर्स की एक दिन है और बाद में प्लान किया गया कि इसको बनाय तो बहुत अच्छा लगा फिल्म इसका कहानी बहुत बढ़िया है कि इसमें जहां तक मानते हैं कि पिचर बनाई जा रही है जो कि गाउं का रियल स्टोरी पर अधारित है और यह बहुत अच्छा कहानी लग रहा है इसमें प्रिडूसर जी जो है वह भी बहुत अच्छा किजार करते हैं अच्छे रूल करते हैं और उसके बाद हीरो भी अच्छे है मनो जी और उसके बाद हीरोईन भी सही है कलपना जी अच्छे चीजे हैं भोजपुरी पिक्चर और भोजपुरी मतलब लोग बहुत अच्छे चीजे हैं भोजपुरी पिक्चर और भोजपुरी मतलब लोग भी बिहार उपी में करते थे कि मतलब पूरी उस तरीका से हमारी भासा में खुसबु आती है और भोजपुरी बहुत अच्छे पिर्म तो बहुत दो चोड़ दीजिए क्योंकि भोजपुरी में हमने इतनी भी देखा हि दोनों मेरे बहुत अच्छे दोस्त है और बहुत करीवी है और कहानी तो भोजपुरी वाले पभी से कह Kitchen ना चाहता है तो आप लोग इस चीज़ों को विरौद क्यों नहीं करते my कि मैं आप सभी पब्लीकों से यह पूछना चाहता हूं कि हमारी पब्लीकों कि बदनाम करें चाहता है कि भुजपुरी सुनना गंदा सुनना चाहते हैं अब यूज ब्यक्ति को पिक्चर आप ना देखे तो बहतर है क्योंकि वो कोई कि चाहता है क्या कोई जाते हों हैं कोई किसी का खरीदा हुआ बाप का जागीर तो यह हैं बोलना चाहता हूँ अगर कोई यह चाहता है या कोई कहता है पबलीक से या मीडिया से कि हम है हमें हटा दो तो भुजपुरी में कुछ नहीं रहेगा मैं उस ब्यक्ति से कहना चाहता हूं ऐसे चुटकी के बलकि तु भुजपुरी इंदुस्टी छोड़ दे तु देख भुजपुरी इंदुस्टी चलती है भुजपुरी पिक्चर बनती है या नहीं बनती है जिसको बात करने की तमीज नहीं है दो टके की जिसकी बहुत बात करने की तमीजी नहीं जिसको थोड़ी सी सिच्छा के बारे में नौलेज नहीं है वो बोलता है कि हमें भुजपुरी पिक्चर से निकाल दिया जाए तो हम उसको निकाल दिया जाए उसको निकाल दिया जाए तो भुजपुरी पिक्चर में कुछ बचेगा नहीं मैं कहता हू जो हमने सब्सक्राइब पैसा पिक्चर देखा था जहां से बोजपुरी की दवर सुरी हुई है इन लोग एकर यह सब बात थोड़ा सा कहते तो हमें समझ में आती कि बोजपुरी पिक्चर को इन लोगों ने दवर लेके आया है ऐसा नहीं है कि मोनकी तारीफ कर रहे हैं कि व अभी भी करेंगा अभी भी करते हैं लेकिन तुम कहते हो कि हमारे लिए को जनता हमें सपोर्ट नहीं करता तुम पहले जनता को सपोर्ट करो तुम कहते हो कि हम रजनी कांत वनना चाहते हैं तो रजनी कांत अपनी पूरी कमाई जनता में बार देता है और तुम लोग हो जो कुछ कहना नहीं चाहता हूं कि जो भी गंदे गाने गाते हैं उनके विडियोत कीजिए और अच्छे चीज आप लोग सुनिए अच्छे देखिए यह हमें नहीं कह रहे हैं कि सपने साजन की हमारा पिक्चर इसलिए बहुत अच्छा है आप पिक्चर देखिए और आप डिसा यह फिल्म सपने साजन के बहुत ही अच्छी फिल्म है पारिवारिक फिल्म है और भोचपुरी भाषा का जो अउचित्त है भोचपुरी भाषा की जो निव है वो पारिवारिकता से है आपसी संबंधों से है आपसी समझ से है इसी सिलसले में यह मूवी यह फिल्म एक पार आप्रिद्रिश्य समझाती है बताती हैं दूसरे हमारे बहुत अच्छे दोस्त हमारे भाई मनोज भासकर गां मनीश जी इतर फिल्म ut एंपी लीड एकटर मनोज जी कल्पना जी इस सब हमारे अच्छे दोस्त हैं अंधर और इन मैं पुजा पटेल हूँ फिल्म के बारे में इतना ही कहूंगी कि सपने साजन के मुवी जैसे कि शाइलेश जी ने अभी बताया कि पारिवारिक मुवी है बहुत ही अच्छी है और आप सब ओडियोंस से ही कहना चाहेंगे आप उनको देखने जाए और सबको आशिरवाद दी में कलपना जी मनोज जी मैं सबको डिरेक्टर प्रड्यूसर उनको सबको मैं बहुत-बहुत कॉंग्रेट्स कहना चाहूंगी और आल दबेस्ट हैव ग्रेट सक्सेस आप इस फिल्म से किस तरह जुड़े हूंगे बस हम दोस्त हैं साइलेश जी है मनोज जी हम लोग सब दो करना चाहूंगी लेकिन अगर कहीं कुछ ऐसी ऐसे चांस होते तो मैं नहीं मानती कि मैं इसमें नहीं होती ठीक है और आप अपने मारे मताना चाहेंगे अब तक आपने क्या किया है। तो बेसिकली मैं भी आर्टिस्टी हूँ और नेक्स्ट शायलेश जी की मुवी में शायत मैं हूँ। बोचपरी सिनेमा में आप भी अंट्री करने वाले हैं। डेफिनेटली मैं चाहूंगी कि शायलेश जी जो भी कुछ काम करें उसमें मैं इन्मॉल रहूं। आप लोग खर्चा करते हैं, आप आये मुवी को एंजोई किजे, बाकी सारी बाते मत सोचिए, देखे, मुवी जो होती है, वो कुछ न कुछ समाच, मतलब सोसाइटी को मैसेज देने के लिए होती है, अच्छी मुवी होती है, और उनसे बहुत कुछ सीखने मिलता है, तो अपना पैसा खर्च कर रहे हैं, तो आराम से देखे, और अपनी अच्छी कमेंट्स देजिए, ठाइंच